भारत की राजधानी दिल्ली में 31 दिसंबर 2022 को एक ऐसी घटना हुई जिसने एक बार फिर से राजधानी दिल्ली के साथ पूरे देश को हिलाकर रख दिया। राजधानी दिल्ली के अंदर 31 दिसंबर, मुझे याद आ रहा है दिसंबर 2012 और ये है दिसंबर 2022 एक दशक पहले राजधानी दिल्ली को टाइटल दिया गया था rape capital of India, crime capital of India. जिन्होंने ये टाइटल दिया था वो दोनों राजनीतिक दल उस समय विपक्ष और सड़कों पर थे। आज वही दोनों राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी आज सत्ता में है। इस पूरे एक दशक में जो टाइटल था रेप कैपिटल ऑफ इंडिया का, इन्हीं लोगों का दिया हुआ आज भी बरकरार है। घटना होती है मंगोलपुरी इलाका, 20 साल की बेटी को 12 किलोमीटर तक एक गाड़ी में बैठे पाँच लड़के 12 किलोमीटर तक घसीटते हैं। उसके कपड़े, उसके शरीर की खाल पूरी तरह उतर जाती है और उस लड़की को तब तक घसीटा गया जब तक उस लड़की ने दम नहीं तोड़ दिया। अगर मैं सिर्फ पिछले एक हफ्ते की आपसे बात करूँ तो राजधानी दिल्ली के द्वारका में 14 दिसंबर को स्कूल से आ रही एक बच्ची के ऊपर एसिड अटैक हुआ होता है। दावा किया जाता है कि दिल्ली में पुलिस सतर्क है और एसिड की, तेजाब की खुली बिक्री बंद है, लेकिन इन दोनों दावों की पोल खुली जब द्वारका में एक स्कूल से आती बच्ची के ऊपर एसिड फेंका जाता है। और अभी पता लगा 31 दिसंबर को पांडव नगर में भी एक लड़की को कार में खींचकर उसके ऊपर एसिड डाला गया। ये राजधानी दिल्ली के पांडव नगर की खबर है। और आज ही जब मैं आपसे बात कर रही हूँ, आदर्श नगर दिल्ली से ही एक और सीसीटीवी फुटेज सामने आता है कि आदर्श नगर में एक लड़के ने एक लड़की को चाकुओं से गोद डाला है। ये राजधानी दिल्ली है।